सुरेश पिछले करीब दो साल से शेयर बाजार में पैसा लगा रहे हैं। कंपनियों और शेयरों के मूवमेंट पर थोड़ी बहुत पकड़ भी हो गई है, लेकिन वे बाजार से और ज्यादा कमाना चाहते हैं। सोशल मीडिया और खबरों में अक्सर पढ़ते सुनते रहते हैं कि फला शख्स ने Futures Trading में तगड़ा माल कूट लिया और उनका मन भी futures के जरिए बाजार में फटाफट पैसा बनाने का है, लेकिन Futures Trading की उन्हें ज्यादा जानकारी नहीं है। नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ MONEY और मैं हूं आपके साथ श्रेया ठाकुर। पिछले कुछ सालों में बड़ी तादाद में लोग Share Market में कूदे हैं। इनमें से एक तबका शेयरों में लंबे वक्त के लिए इन्वेस्टमेंट तो करता ही है, लेकिन बड़ी तादाद ऐसे लोगों की भी है जो futures या ऑप्शंस में जाकर तेजी से पैसा बनाना चाहते हैं, ठीक वैसे ही जैसे सुरेश सोच रहे हैं। तो चलिए Futures Trading समझने में सुरेश की मदद करते हैं। फ्यूचर्स मार्केट Financial Derivatives का एक हिस्सा है। Derivatives यानी कोई ऐसी सिक्योरिटीज जिसकी कीमत किसी दूसरे प्रोडक्ट से जुड़ी होती है। इस प्रोडक्ट को अंडरलाइंग एसेट कहा जाता है, जैसे कि शेयर, बॉन्ड, Commodities या Currency. Futures का मतलब है एक तय दाम में भविष्य में एक तय तारीख पर किसी सिक्योरिटीज की खरीद फरोख्त का सौदा करना। अब बात ये आई कि इससे पैसे कैसे कमाए जाते हैं, तो इसे ऐसे समझिए कि किसी अंडरलाइंग एसेट की कीमतों को लेकर अलग-अलग लोगों की राय अलग-अलग होती है। कुछ को लगता है कि दाम ऊपर जाएंगे, जबकि कुछ को लगता है कि दाम नीचे आएंगे। बस इसी से पैसे बनते हैं या डूबते हैं। बात करते हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज के futures contract की। nse पर 24 नवंबर 2022 का इसका स्टॉक फ्यूचर 8 नवंबर 2022 को 2615 रुपए पर चल रहा है। इसका दाम शून्य दशमलव दो शून्य फीसदी चढ़ा है। आप स्क्रीन पर इसे देख रहे होंगे। इसके कॉन्ट्रैक्ट की संख्या यानी वॉल्यूम 30,202 दिखेगी। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का एक लॉट 250 शेयरों का है, यानी एक लॉट का दाम हुआ 2615 गुणा 250 यानी छह लाख तिरपन हजार सात सौ पचास रुपए। ये कॉन्ट्रैक्ट 24 नवंबर 2022 को खत्म हो जाएगा। अब मान लीजिए कि आपको लगता है कि रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का फ्यूचर का दाम ऊपर जाएगा और आप एक लॉट खरीदने का मन बना लेते हैं। आप इसे 2615 रुपए पर खरीदते हैं तो आपको जरूरत होगी छह लाख तिरपन हजार सात सौ पचास रुपए की। अब होता यह है कि आपको ये पूरी रकम इसमें नहीं लगानी होती, बल्कि आपको एक मार्जिन अमाउंट जमा करना होता है जो कि कॉन्ट्रैक्ट की वैल्यू का एक तय फीसदी होता है। खरीदारी का बटन दबाते ही सिस्टम आपके कॉन्ट्रैक्ट के लिए सेलर ढूंढता है।
ये वो शख्स होगा जिसे लग रहा होगा कि आगे जाकर रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का प्राइस नीचे आएगा, ऐसे में वो इसे बेचना चाहेगा। इस तरह से आपके और उस शख्स के बीच एक फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। कॉन्ट्रैक्ट इस बात का कि 24 तारीख को यानी एक्सपायरी डेट को आप रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का लॉट 2615 रुपए में उससे खरीद लेंगे। इसके साथ ही आपकी मार्जिन की रकम लॉक हो जाती है। अब आपके पास रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का एक लॉट है। अब क्या होगा? अब पैदा होती हैं तीन स्थितियां। एक, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की कीमत 24 तारीख को ऊपर जाएगी। दूसरा, रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की कीमत नीचे आएगी। और तीसरा कि कीमत में कोई बदलाव नहीं होगा और यहीं से कमाई का भी फंडा पैदा होता है। तो चलिए पहले केस को देखते हैं, यानी कीमत ऊपर जाती है। मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का शेयर 2700 रुपए का हो जाता है, यानी आपको हर शेयर पर मिलेंगे पिचासी रुपए। आपके पास हैं 250 शेयर, यानी आपका फायदा हुआ। 250 गुना पिचासी होता है 21,250 रुपए। अब आते हैं दूसरे केस पर, यानी अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की कीमतें नीचे चली जाती है। मान लीजिए रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड का दाम गिरकर 2600 रुपए रह जाता है। अब आपका लॉस हुआ 2615 माइनस 2600 यानी 15 रुपए प्रति शेयर। आपके पास हैं 250 शेयर, यानी आपका कुल लॉस हुआ 15 गुणा 250 यानी 3750 रुपए। दूसरी ओर मुझे शेयर बेचने वाले को फायदा होगा क्योंकि वो बाजार से 2600 रुपए में शेयर खरीद कर मुझे 2615 रुपए में बेच सकता है। तीसरा केस ये है कि कीमतों में कोई बदलाव ना हो। इसमें दोनों पक्षों में से किसी को कोई नफा या नुकसान नहीं होता। अब बात आती है कि ट्रेडिंग का मौका कैसे तलाशें। ऐसा है कि मान लीजिए कि 8 नवंबर 2022 को फ्यूचर्स खरीदने के अगले ही दिन यानी 9 नवंबर 2022 को इसका दाम 15 रुपए बढ़ गया, यानी कीमत हो गई 2630 रुपए। अब मुझे लगता है कि 15 रुपए का मुनाफा ठीक है, आगे पता नहीं कीमत चढ़े या ना चढ़े, और मैं बेचने का फैसला ले लेता हूं। तो इस कंडीशन में अपना लॉट बेचकर 15 गुणा 250 के हिसाब से 3750 रुपए का मुनाफा लेकर इस सौदे से बाहर हो सकती हूँ। इस तरह से सौदे से निकलने को स्क्वायर ऑफ करना कहते हैं, यानी आप सौदा काट कर उससे निकल गए। एक बात और समझ लीजिए, आप जब कोई कॉन्ट्रैक्ट खरीदते हैं तो उसे कोई बेच रहा होता है। इसी तरह से जब आप बेचते हैं तो उसका कोई खरीदार होता है। ये पूरा रिस्क लेने का मामला है और किसी अंडरलाइन की कीमत चढ़ने या गिरने के अंदाजे पर लगने वाला दाव है। तो ये थी Futures Trading पर हमारी खास पेशकश। अगले एपिसोड में पैसे कमाने का एक और गुण आपको बताएंगे। तब तक देखते रहिए biztak.